हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। Swatantrya Veer Savarkar या फिर विनायक दामोदर Savarkar, अगर आप इनकी कहानी देखेंगे तो I am sure आप बोलोगे कि यार Movie Shuvie चैनल के ऊपर आके अगर हम एक्टर भक्ति नहीं करते हैं, स्टार भक्ति नहीं करते हैं, कोई फैंडम नहीं दिखाते, बट रियल कंटेंट की बात करते हैं तो one of the rare content है जिसको देख के मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। मुझे इसकी डिटेलिंग में बहुत ज़्यादा मज़ा आया क्योंकि इसकी जो पूरी डिटेलिंग है वो पैंट है एक इंसान की पूरी लाइफ के ऊपर in decades, right from the pre historical era जब वो छोटे थे से लेके बड़े होते तक, और कैसे उनकी विचारधारा के अंदर चेंज आया। और चेंज भी कोई ऐसा कोई ड्रास्टिक चेंज नहीं है, लेकिन जैसे ह्यूमन एवोल्यूशन होती है, सोच के अंदर चेंजेस, आसपास देख के उसके ऊपर रिएक्ट करना और उसके ऊपर अपनी विचारधारा रखना, ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग तरीके की, मेच्योर तरीके का नैरेटिव मुझे यहाँ पर लगा। सो Savarkar साहब का जो व्यू पॉइंट था जिसको लेके कभी-कभी कांग्रेस बिलक जाती है, और क्यों बिलक जाती है, क्यों कभी-कभी कुछ लोग उनको हेट करते हैं, कुछ कुछ लोग उनको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, अब क्यों है ये रीज़न? यहाँ पर मूवी के अंदर बहुत हद तक तो देखो एक तरीके का पक्ष रख, रख ही दिया गया, ऐसा नहीं है कि आपकी कोई एम्बिग्विटी रहेगी कि अच्छा था कि बुरा था सोचते रह दो, यहाँ पर जस्टिफाई किया गया है और विद प्रॉपर लॉजिक किया गया है। तो his view point on religion, कि मैं रिलीजन को क्या मानता हूँ और हिंदुत्व का क्या मतलब है, हिंदुत्व का मतलब है वे ऑफ लाइफ, और वो एक रीजन से आए हुए लोगों को हम हिंदुत्व बोलेंगे, इसके अंदर सारे रिलीजन एक्चुअली समा जाते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी बात है और ये छुआछूत, जात पात और उससे उठी हुई बात है। और he was completely against this thing of divide and rule, और इंडिया के अगेंस्ट uh, कुछ भी ऐसी बात होती है जहां पर डिवीजन आता है, ये बात जो है वो ज़्यादा कांग्रेस को शायद जमी नहीं, क्योंकि कांग्रेस चाहती थी कि वो अपना जो देश का बंटवारा होके फटाफट से जिसको भी प्रधानमंत्री बनना है वो बन जाए दोनों जगहों का, और उसके बाद हम ये क्लेम कर ले कि सिर्फ हम ही करा सकते थे देश को आज़ाद। तो ये जो बात थी जिसके अंदर इन्होंने नॉन वायलेंस का भी थोड़ा सा साथ दिया, अपने ऊपर यातनाएं भी सही जब ये काला पानी की सज़ा मिल गई, ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। बट इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जो अचीवमेंट्स थी कि कैसे ये लाइमलाइट में आए, कहाँ ब्रिटिशर्स की में जाके लॉ की पढ़ाई करी, कैस किस हालात में गए, क्या इनके पास पैसे भी थे कि नहीं थे, किसने फंड किया, गंगाधर तिलक साहब की जो टीचिंग थी वो कैसे आई, फिर अभिनव भारत की सोसाइटी, ये सारी चीज़ें मैं आपको हल्का हल्का फ्लेवर दे रहा हूँ, लेकिन यहाँ पर डीप डाइव करके दिखाया गया। बाल गंगाधर तिलक के बारे में तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं, और फिर जो फेस ऑफ है ऑलमोस्ट गांधीयन फिलोसफी से वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आ, उनकी असैसिनेशन के अंदर हाथ था कि नहीं था, क्वेश्चन मार्क है। ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको इंटरेस्टिंग लगेंगी देखो। लेकिन अगर आप इसको एक ऐसा हिस्टोरिकल फिल्म देखने जाओगे, आप बोलोगे कि मैं कुछ सीखने गया था, समझने गया था, अच्छा हमारी हिस्ट्री में इतने सारे लोगों ने योगदान दिया था, उस तरीके से अगर देखने जाओगे तो आपको अच्छी लगेगी। कुछ एजेंडा सोच के जाओगे तो थोड़ा सा दिमाग भिनभिनाएगा, आपको ऐसा भी लगेगा शायद वन साइडेड स्टोरी है। तीसरी चीज़, आपको थोड़ा टाइम लगा के जाना पड़ेगा, ये थोड़ी लंबी मूवी है, लेकिन मैं आपको ये प्रॉमिस कर सकता हूँ कि जिस जोन में ही आपको लेके चले गए आपको ट्रांसपोज हो जाओगे नॉन डिजिटल वर्ल्ड के अंदर कंप्लीटली आप उस जोन में चले जाओगे जो प्री इंडिपेंडेंस एरा था एंड जस्ट अबाउट इंडिपेंडेंस जब मिला था। तो इसका मैग्नीट्यूड जो है स्टोरी टेलिंग का, जो इतना ज़्यादा सालों में फैली हुई है, वो काफ़ी अच्छी लगेगी। Randeep Hooda की एक्टिंग नेक्स्ट लेवल है। I would say the way he has enacted, the way he has shown his aggression, the way he has kind of inspired so many people through his poetry, through his speeches and inspiration through his actions also, which he showed during the काला पानी की सज़ा, जो उसके साथ यातनाएं हुई वो सब, and determination that still come back, <laughs> वो मतलब काफ़ी इंस्पायरिंग है वो सब चीज़ें। लेकिन Rome was not in a built built in a day, तो यहाँ पर भी ऐसा नहीं एक ही बारी में सब कुछ हो गया है। तो एक एक दिन पास होता हुआ आपको दिखेगा, आपको महसूस होता है फिल्म के अंदर कि ये लेट हो रहा है मामला, लेकिन जाना है हमें। तो एक स्लोनेस के अंदर भी एक अर्जेंसी आपको ज़रूर नजर आएगी, एक बंदे का ऑब्सेशन नजर आएगा और बहुत ही डेयरिंग भी नजर आएगा। ये जो अरेस्ट वगैरह थे, और काफ़ी लोग बोलेंगे कि अरेस्ट कर लिया, लेकिन he got himself arrested himself, and why, find out in the movie. My movie Shuvie score for this one is <laughs> करता ही नहीं, आपको पता है जितनी भी देशभक्ति वाली और इस तरीके की हिस्टोरिकल तरीके की मूवी होती है जो हमारा देश के बारे में कुछ भी बात करती है, तो वो मैं आपको पता ही है स्कोर नहीं करता हूँ। मैं बस इतना ही रिक्वेस्ट करता हूँ, आप जाइए देखें और उसके बाद जो भी व्यू पॉइंट है सभ्यता के दायरे में आके लोगों से ज़रूर डिस्कस करें। Bye bye.